Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja. आज हम डिस्कस करेंगे 8 फरवरी की Current Affairs. तो काफ़ी कुछ न्यूज़ है, जैसे कि वर्ल्ड का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम और भारत का सेकंड सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ पे बनने जा रहा है, इस साल नेहरू ट्रॉफी कहाँ पे खेली जानी है। तो काफ़ी कुछ न्यूज़ है यहाँ पर, हम उन्हें सब कुछ देखेंगे। साथ ही साथ काफ़ी कुछ स्कीम्स भी हैं जो कि अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई हैं, तो उन स्कीम्स पर ध्यान देंगे। आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो और स्टेट का कोई भी एग्जाम देते हैं तो आपके स्टेट की स्कीम पूछी जाती है। तो सारे स्कीम्स को यहाँ पे कवर करना पॉसिबल नहीं है। इंडिविजुअल स्टेट की जो मेजर स्कीम होती है वो तो मैं आपको डिस्कस कर लेती हूँ। तो आपका काम यही है, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आपको आपकी स्टेट की स्कीम्स के बारे में पता होना चाहिए। एक से दो नंबर के क्वेश्चन वहां से आपको देखने को मिलेंगे। अगर आज की क्लास का पीडीएफ आपको चाहिए तो parcham का टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे, वहां से आपको आज की क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। एक बार लिंक को शेयर कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे मैंने बच्चों के कमेंट्स देखे थे, तो देखिए इकोनॉमिक टाइम्स की जो न्यूज़ थी उसमें लिखा हुआ था कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट सबसे ज़्यादा हरियाणा में और फिफ्टीन परसेंट वहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर दिख रहा था। लोगों के कॉमेंट्स आए कि ट्वेंटी टू परसेंट है, सेवनटीन परसेंट है। तो मैंने जो न्यूज़ ली है वो इकोनॉमिक टाइम्स से ली है। अगर आपके पास कोई और रेफरेंस है तो आप हमको कमेंट में बता सकते हैं जहाँ पर सेवनटीन या ट्वेंटी टू परसेंट दिख रहा होगा। ठीक है, या मेरे हिसाब से तो फिफ्टीन परसेंट अनएम्प्लॉयमेंट दिख रहा है जम्मू एंड कश्मीर के रीजन में। चलिए जो भी करेक्शन होंगे वो हम और आगे देख लेंगे। साथ ही साथ एक SSC GA course जो है वो parcham की टीम ने आप लोगों के लिए लॉन्च किया है। I hope आप लोगों ने parcham के एप्लीकेशन में जाके उस आप कोर्स को देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है तो आज देख लेंगे और इंडिविजुअल कोर्स को भी आप वहां से परचेस कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं पहली न्यूज। पहली न्यूज है PM Modi attend 50th anniversary celebration of the International Crop Research Institute for the Semi-Arid Tropics. Recently, in which city the international organization located? तो अभी हाल ही में पचासवीं एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई है, किसकी? International Crop Research Institute of Semi Arid Tropics की। ठीक है, इसका हेड ऑफिस पूछा गया है कहाँ है, तो इसका हेड ऑफिस आपको हैदराबाद में दिखेगा। हैदराबाद में देखिए अभी कुछ समय पहले आपने देखा योगा सेंटर भी हैदराबाद में बनाया गया था। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर इस ओकेशन में दो और नई फैसिलिटी जो है वो इस सेंटर में शुरू की गई है। कौन कौन सी? Climate change research facility on plant protection, क्योंकि आपको पता है ना क्लाइमेट चेंज जैसे कि पाला पड़ गया, ओले गिर गए या बहुत सूखा पड़ गया, तो प्लांट में काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन में जो आपको देखना होगा कि लॉसेज होते हैं किसानों को, तो इसलिए यहाँ पे climate change research facility on plant production शुरू किया गया है और रैपिड जनरेशन एडवांसमेंट फैसिलिटी को शुरू किया गया है। और ये सारी फैसिलिटी एशिया और सहारन अफ्रीका कॉन्टिनेंट्स की जो कंट्री हैं उनको ये फैसिलिटी दी जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं, ये क्वेश्चन भी आईआईटी हैदराबाद से ही है। आईआईटी हैदराबाद ने लॉन्च किया है एआई बेस्ड जॉब पोर्टल जिसका नाम है स्वराजबिलिटी।
for the people with disability with funding support from which bank. तो यहाँ पे आईआईटी हैदराबाद ने फंड लिया है किससे? कोटक महिंद्रा बैंक से, और एआई बेस्ड जॉब पोर्टल शुरू किया है जिसका नाम है स्वराजबिलिटी। तो जिससे ये फिजिकली चैलेंज लोग होते हैं, डिसेबल लोग होते हैं, उनको जॉब फाइंडिंग करने में मदद मिलेगी इस पोर्टल से। तो अब यहाँ पे बात हो रही है हैदराबाद के बारे में, और हैदराबाद आज के समय में तेलंगाना का हिस्सा है। कभी किसी समय हैदराबाद जो है वो आंध्र प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। थोड़ी सी बातें हम यहाँ पे करेंगे तो तेलंगाना जो है वो ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का स्टेट है, जो कि भारत का सबसे नया स्टेट है। लेकिन उसके पहले तेलंगाना जो रीजन है वो हैदराबाद स्टेट का हिस्सा हुआ करता था। कब से कब तक? 1948 से 1956 का समय जो है, तो ये तेलंगाना जो रीजन है वो हैदराबाद का हिस्सा हुआ करता था। फिर आपको पता है 1956 में फजल अली कमेटी जो आती है और वो रिकमेंड करती है नए स्टेट के फॉर्मेशन के लिए, और वो 14 स्टेट और 6 यूटी बनाने की बात करती है। उसके बाद चौदह राज्यों और छह केंद्र शासित प्रदेशों का निर्माण होता है। किसकी रिकमेंडेशन से? फजल अली कमेटी की रिकमेंडेशन से। और उसके बाद ये हैदराबाद जो है वो आंध्र प्रदेश का हिस्सा हो जाता है। लेकिन सेकेंड ऑफ जून 2014 में एक नया बिल पास होता है और आंध्र प्रदेश के वापस दो हिस्से हो जाते हैं और तेलंगाना नया स्टेट बनता है। तेलंगाना ये जो शब्द है बेसिकली त्रिलंगम से लिया गया है, तो थ्री लिंगाज इसका मीनिंग होता है। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन बनते हैं, यहाँ की लेक्स से क्वेश्चन डेफिनेटली पूछे जाते हैं। तो देखिएगा, हुसैन सागर, ओस्मान सागर, हिमायत सागर, पखल लेक और मीर आलम टैंक, ये सारी की सारी लेक्स जो है वो आपको तेलंगाना में मिलेंगी। Telangana is one of the top IT exporting state of India. There are 68 special economic zone in the state. इसके अलावा चार मीनार आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर, जो कि 1591 में बनाई गई थी मूसी रिवर के किनारे। तो एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि हैदराबाद जो शहर है ना वो मूसी रिवर के किनारे, और ये क्वेश्चन तो कई बार एग्जाम में फ्रेम भी हुआ है। अब बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज के साथ। How much amount was granted by the Asian Development Bank ADB to the government of India through souvenir loan in 2021। तो पूरे 2021 में पूरे साल में एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा भारत को कितना लोन दिया गया? तो यहाँ पे एडीबी बैंक ने भारत को 4.6 बिलियन डॉलर का लोन 2021 में दिया है। ठीक है, इसमें 1.8 बिलियन जो है वो कोविड नाइनटीन ट्रीटमेंट असिस्टेंट के लिए दिया गया था। 1.5 बिलियन जो डॉलर का लोन था वो वैक्सीनेशन के लिए या वैक्सीन प्रोक्योरमेंट के लिए दिया गया था। और उसके अलावा 300 मिलियन डॉलर का लोन, लोन अलग-अलग प्राइमरी सेक्टर में हेल्थ केयर के लिए दिया गया था। इस तरीके से एडीबी बैंक ने 17 लोन पास किए थे 2021 में, और कितने का था वो? 4.6 बिलियन डॉलर के लोन से। नेक्स्ट बात करते हैं केवीआईसी। केवीआईसी का मतलब आप लोग कमेंट करके बताएंगे। KVIC has recently cancelled the certification of which Khadi Institute for selling fake khadi product? तो हाल ही में KVIC के द्वारा जो खादी उद्योग चलता है भारत में, उसके द्वारा नकली खादी उत्पाद बेचने के लिए किस खादी संस्थान का सर्टिफिकेशन रद्द कर दिया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा Mumbai Khadi and village industries association MKVIA का रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया गया है, क्योंकि इन पे एलिगेशन थे कि इन्होंने नकली सामान को, नकली प्रोडक्ट को यहाँ पे बे-, बे-, बेचा है। और यहाँ पे जो KVIC की पॉलिसी है वो जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है और उसने इसका सर्टिफिकेशन रद्द कर दिया। नेक्स्ट बात करते हैं, दिस इज इंपॉर्टेंट न्यूज, ध्यान से सुनेंगे इसे। The foundation stone for international cricket stadium in Jaipur was laid recently. It's said to be the third largest stadium in the world. What is the proposed seating capacity of the stadium? तो हाल ही में जयपुर में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है। किसने रखी है? राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत, उनके द्वारा ये रखा गया है। और बीसीसीआई के जो सौरभ गांगुली प्रेसिडेंट है वो भी यहाँ पर शामिल हुए थे इस पूरे इनॉग्रेशन में। ये जो इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम जयपुर में बनाया जा रहा है ये वर्ल्ड का तीसरे नंबर का सबसे बड़ा स्टेडियम होगा और भारत का दूसरे नंबर का होगा, क्योंकि भारत का पहले नंबर का सबसे बड़ा स्टेडियम गुजरात में है। ठीक है, वही सेकंड नंबर का सबसे बड़ा स्टेडियम होगा जिसकी कैपेसिटी कितनी है? 75,000 व्यूअर्स की है, मतलब 75,000 लोग एक बार में बैठकर जो है वो गेम को, मैच को देख सकते हैं। बेसिकली ये जो स्टेडियम बनाया जा रहा है वो 100 एकड़ की जमीन में बनाया जा रहा है जयपुर में, और इसका खर्चा कौन उठाने वाला है या बिल्ड कौन कर रहा है? Build by the Rajasthan cricket academy RCA on the Jaipur Delhi bypass. ठीक है, तो ये पूरा स्टेडियम इस तरीके से तैयार किया जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, <coughs> देखिएगा अभी जो चल रहे हैं विंटर ओलंपिक्स चल रहे हैं, ठीक है ना, 2022 के विंटर ओलंपिक्स चल रहे हैं कहाँ पर? बीजिंग में, जिनकी शुरुआत हो चुकी है, हमने इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कशन किया है। तो एक होते हैं विंटर ओलंपिक्स और एक होते हैं समर ओलंपिक्स, जो कि चार-चार साल के अंतर से होते हैं। अब बात हो रही है यहाँ पे which sport has not been included in 2028 Olympics at Los Angeles by the International Olympic Committee। तो कौन सा खेल अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा लॉस एंजलिस में 2028 के ओलंपिक में शामिल नहीं किया गया है? तो देखिएगा 2024 के जो समर ओलंपिक होने हैं वो पेरिस फ्रांस में होने हैं। 2028 के जो ओलंपिक्स होने हैं वो लॉस एंजलिस यूएसए में होने हैं और 2032 के जो, अ, ओलंपिक्स होने हैं वो ऑस्ट्रेलिया में होने हैं। तो अगर आप एमपीपीएससी का पिछले साल का पेपर उठा के देखेंगे ना तो उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि 2028 के ओलंपिक्स कहाँ होने हैं और लॉस एंजलिस उसका आंसर था। तो पहली चीज तो ये आपको याद रखना है, 2020 में टोक्यो ओलंपिक हुए थे, 2024 में फ्रांस पेरिस में होने, 2028 में लॉस एंजलिस में होने और 2032 में ऑस्ट्रेलिया में आपको ओलंपिक्स देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर देखिएगा Olympic committee, international Olympic committee ने कहा है कि 2028 में कौन-कौन से गेम्स ऐड हुए हैं। सर्फिंग इंक्लूड किया गया है, सर्फिंग होगी, स्केट बोटिंग और स्पोर्ट क्लाइंबिंग जो है वो 2028 के समर ओलंपिक गेम्स में लॉस एंजलिस में शामिल किए गए हैं। लेकिन इन तीनों में आपको ये जो है मॉडर्न पैंथाथॉल नॉल जो गेम है वो नहीं शामिल किया गया है। अब इसको भी कहीं ना कहीं तो शामिल किया होगा, जरा देख लेते हैं। 2028 के जो समर ओलंपिक्स हैं इनको ऑफिशियली जो नाम दिया गया है वो ट्रिपल एक्स आई वी, मतलब 34 अगर रोमन्स में देखें, ओलंपियाड इसे नाम दिया गया है। ठीक है, इसको शेड्यूल किया गया है 21 जुलाई से 6 अगस्त 2028 लॉस एंजलिस में। इसके अलावा 2024 के जो समर ओलंपिक होने हैं वो पेरिस फ्रांस में होने हैं। Paris become only the second city to host 3 summer Olympics game. ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे सर्फिंग, स्केट बोटिंग और स्पोर्ट क्लाइंबिंग जो है वो 2028 के मतलब टोक्यो ओलंपिक्स में इन्होंने डेब्यू किया था और 2028 में भी इनको शामिल किया गया है। ठीक है, अब यहाँ पर 2024 में और भी गेम्स को शामिल कर, का प्रपोजल दिया गया है, बॉक्सिंग, वेट लिफ्टिंग और modern pentathlon also chance to include in upcoming Olympic games. ठीक है, 2024 की बात हो रही है, 2028 में 3 गेम है, इन तीनों के नाम ये लिखे हैं, सर्फिंग है, स्केट बोटिंग है और इसके अलावा बोर्डिंग के अलावा स्पोर्ट क्लाइंबिंग है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर, government has approved continuation of the Indian footwear and leather development programme for 2021 to 2026. How much amount of outlay has been approved for this program? तो अ, सरकार के द्वारा 2021 से 26 के लिए भारतीय फुटवेयर और चमड़ा विकास कार्यक्रम को जारी रखने की मंजूरी दी है और इसके लिए कितनी राशि दी गई है। तो देखेंगे यहाँ पर ये इंडियन फुटवेयर और लेदर डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो 2021-22 तक के लिए था, इसको 5 साल के लिए आगे बढ़ा दिया गया है, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक के लिए कर दिया गया है। और इसके लिए जो बजट दिया गया है वो कितना दिया गया है, 1700 करोड़ रुपए दिया गया है। अब ये करेगा क्या, तो Indian footwear and leather development programme के अंतर्गत इन्वेस्ट किया जाएगा सरकार के द्वारा और डिफरेंट रिसर्च यहाँ पे बनाई जाएँगी, डिफरेंट इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होगा लेदर इंडस्ट्री के लिए, जहाँ पर एनवायरनमेंट को क-, के कंसर्न को ध्यान में रखा जाएगा और लेदर सेक्टर को बढ़ाने के लिए और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है, जिससे प्रोडक्शन भी बढ़ सके, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी हो सके और एनवायरनमेंट को लेदर से जो लॉसेज हो रहे हैं उनके ऊपर भी कंसर्न दिखाते हुए डिफरेंट तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जा सके। तो 1700 करोड़ रुपीस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दिए गए हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं चंदू पातला जंग रेड्डी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वो किस राजनीतिक पार्टी या किस पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते थे? तो रेड्डी जी जो है वो बीजेपी से बिलोंग करते थे। कहाँ से बिलोंग करते थे, किस पार्टी से? बीजेपी के।
इनको टॉर्च बेयरर इन लोकसभा कहा जाता है बीजेपी का। बीजेपी के टॉर्च बेयरर इन लोकसभा कौन है? तो आप बोलेंगे चंदू पातला जंग रेड्डी जी हैं। ये एमएलए रहे आंध्र प्रदेश से, और जब आंध्र प्रदेश और तेलंगाना एक ही हुआ करता था तो तीन बार तीन बार लेजिस्लेटिव असेंबली के आंध्र प्रदेश से मेंबर रहे हैं। उसके बाद ये लोकसभा में नॉमिनेट होते हैं, मतलब लोकसभा का इलेक्शन जीत के ये लोकसभा में जाते हैं 1984 में, और डेब्यू बीजेपी का यहीं से शुरू होता है, इसलिए इन्हें टॉर्च बियरर इन लोकसभा भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्लैप। जगन्ना स्वच्छ संकल्प कार्यक्रम was launch in which of the following state. अब एक चीज मैं बता दूं, जहां पे Jagananna, Y S Jagananna, Y S, Y S ऐसा कुछ जगन्ना करके कोई भी शब्द आए ना तो आंख बंद करके आंसर कीजिएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की जितनी भी स्कीम होती है वो जगन्ना या वाई एस जगन्ना इस तरीके से ही लॉन्च होती है, इसी नाम से लॉन्च होती है, राइट। तो यहाँ पे क्लैप जगन्ना Swachh Sankalp programme was launch in which of the following state, तो सही आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट ने क्लैप प्रोग्राम शुरू किया है। क्यों किया है? रूलिंग एरिया को क्लीन करने के लिए, जिससे लोग डस्टबिन में ही सामान को, कचड़े को फेंकें, रोड पे कचड़े को ना फेंकें। मतलब यहाँ पर वेस्ट मैनेजमेंट करने के लिए और पब्लिक के पार्टिसिपेशन को इस मैनेज वेस्ट मैनेजमेंट में बढ़ावा देने के लिए क्लैप प्रोग्राम जो है वो आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है, जिससे लोगों को एडवाइस दी गई है कि वो डिस्पोज सामान को, गार्बेज को जो है वो स्ट्रीट मतलब रोड्स पे ना फेंकें, इनको डस्टबिन में ही डालें। मतलब इन, इन सारी चीज़ों के लिए, इन बेसिक चीज़ों के लिए भी गवर्नमेंट को स्कीम लॉन्च करनी पड़ रही है। अब यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं <coughs> आंध्र प्रदेश के बारे में, तो विश्वभूषण हरिचंद्रन गवर्नर है और वाई एस जगन मोहन रेड्डी जो है वो चीफ मिनिस्टर। इसलिए मैंने कहा कि जगन नाम जब भी देखे तो वो आंध्र प्रदेश की स्कीम ही होती है। क्लियर? चलो, आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती हो जाएगी 2024 से, लेकिन अभी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की एक ही कैपिटल है विच इज हैदराबाद। ठीक है, अब यहाँ पे बात करते हैं नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व है, आपको यहाँ आंध्र प्रदेश में मिलेगा। पुलिकट लेक वर्ल्ड सेंचुरी, ये भी आपको यहाँ पे मिलेगी। और पुलिकट लेक जो है वो सेकेंड लार्जेस्ट लेगून है, और क्योंकि फर्स्ट सबसे बड़ी लेगून कौन सी है? चिल्का लेक है जो कि उड़ीसा में है। Papikonda Nalgonda wild life sanctuary Andhra Pradesh में मिलेगी। Kolleru wild life sanctuary Andhra Pradesh में है। Shri peninsula sorry Narasimha wild life sanctuary भी आंध्र प्रदेश में है, और Gundala Brahmeshwara wild life sanctuary भी आंध्र प्रदेश में है। तो ऊपर के जो तीन है यहाँ से एग्जाम में कई बार क्वेश्चन बने, इसलिए आपको इनको याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं which state has signed an MOU with Ather Energy to set up 1000 fast charging station for electrical vehicles, two-wheelers.
तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल टू व्हीलर को चार्ज करने के लिए 100 फास्ट चार्जिंग स्टेशन बनाने के लिए एथर एनर्जी के साथ किस स्टेट ने एमओयू साइन किया है, तो उस स्टेट का नाम है कर्नाटका। तो कर्नाटका ने एथर एनर्जी के साथ फ्री चार्जिंग सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए एमओयू साइन किया है। कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर बसवराव एस बोम्बैया हैं और गवर्नर थावरचंद्र गहलोत जी हैं। अब कर्नाटका ने एक और स्कीम शुरू की गई है, तो Karnataka government has launch self defence training programme, लड़कियों को सेल्फ डिफेंस सिखाने के लिए self defence programme Obaba art of self defence शुरू किया गया है, जिसमें 50,000 गर्ल्स स्टूडेंट्स को, चाहे वो स्कूल की हो या कॉलेजेस की हो, उनको सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग दी जाएगी। तो ये भी कर्नाटका गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है। अब कर्नाटका में कुछ नेशनल पार्क है जो कि <coughs> इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, क्योंकि मध्य प्रदेश के बाद सेकेंड नंबर पे सबसे ज़्यादा टाइगर भी आपको कर्नाटका रीजन में देखने को मिलेंगे। तो Bandipur national park, Anshi national park, Kudremukh national park, Nagarhole national park और बन्नेरघट्टा नेशनल पार्क, ये सभी यहाँ पर है। साथ ही साथ भारत का सबसे बड़ा वाटरफॉल भी आपको कर्नाटका में मिलेगा, जोग फॉल, गोगक फॉल और शिव समुद्रम फॉल, फॉल जो है वो भी आपको कर्नाटका में मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं financial assistant scheme Rajiv Gandhi Gramin Bhoomihin Krishi Mazdoor Nyay Yojana for landless labours has been launch in which of the following state. तो भूमिहीन मजदूरों के लिए वित्तीय सहायता, मतलब ऐसे कोई किसान जिनके पास जमीन नहीं है तो उनको वित्तीय सहायता फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड करने के लिए राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना शुरू की गई है और ये स्कीम शुरू की गई है सीजी मतलब छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट के द्वारा। बेसिकली ये अपने तरीके की एक पहली स्कीम है, क्योंकि इसे जो हमारा बजट होता है ना, बजट में फाइनेंशियल ईयर के 2021-22 के बजट में भी इसको लाया गया था। Chhattisgarh become the first state in the country to provide direct financial assistance to rural landless agriculture labour. तो इस तरीके की ये पहली स्कीम है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे इस स्कीम के अंतर्गत सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पर ईयर तीन इंस्टॉलमेंट पर प्रोवाइड किए जाएंगे, जिससे पचपन लाख बेनिफिशरीज को फायदा होगा और पहली इंस्टॉलमेंट दो हज़ार रुपये की इनके द्वारा रिसीव की गई है। इसके अलावा यहाँ पे राजीव युवा मितन क्लब मितान क्लब की शुरुआत भी इस स्कीम के अंतर्गत की गई है। इसका उद्देश्य क्या है कि डिफरेंट यूथ से, मतलब यंग पीपल से छत्तीसगढ़ में कनेक्ट होना और क्रिएटिव वर्क को, डेवलपमेंट स्किल को बढ़ावा देना, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को वो समझ सकें, इसके लिए उन्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड करना इस स्कीम का उद्देश्य है, जिसके अंतर्गत पच्चीस हजार रुपये फाइनेंशियल असेसमेंट दिया जाएगा बेनिफिशरीज को। नेक्स्ट बात करते हैं who has been appointed director of defence research and development laboratory DRDL। तो रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला का निदेशक किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है जी ए श्रीनिवास मूर्ति को।
ठीक है, इन्होंने डीआरडीएल को 1987 में ज्वाइन किया था और उन्होंने काफ़ी सारे कंट्रीब्यूशन डीआरडीएल में किए हैं, जैसे कि स्ट्रक्चरल डायनामिक्स पे, रिसोर्स टेस्टिंग, इलेक्ट्रिकल इंटीग्रेशन पे और वेरियस मिसाइल कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स पे इन्होंने काम किया है और अब इन्हें डीआरडीएल का डायरेक्टर अपॉइंट किया है। अगर डीआरडीएल के हेड ऑफिस की बात करते हैं तो ये हैदराबाद में है और 1961 में इसको बनाया गया था। नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पे Christos Sartzetakis passed away recently. He was the former president of which country? तो क्रिस्टोस जी का निधन हो गया, आपको बताना है किस देश के राष्ट्रपति के रूप में काम कर रहे थे। तो सही आंसर हो जाएगा ग्रीस। ग्रीस की कैपिटल एथेंस आपको मिल जाएगी, यूरो यहाँ पे करेंसी मिल जाएगी। बेसिकली एक ग्रीक ज्यूरिस्ट और जज भी रहे ये सुप्रीम COURT में 1967, 1974 में। इसके बाद इन्हें चुना गया था एज अ प्रेसिडेंट और उन्होंने चार साल एज अ प्रेसिडेंट ग्रीस को सर्व किया है 1985 से 1990 के बीच में। नेक्स्ट बात करते हैं Nehru trophy boat race in 2022। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी नेहरू ट्रॉफी का दिमाग में जिक्र होता है तो हमको याद आती है अगर केरला के रीजन में ये ट्रॉफी आयोजित होती थी, एक बोट रेस है, राइट। लेकिन इस साल ऐसा नहीं हो रहा है। Which is the venue of Nehru trophy boat race in 2022? तो इस साल का वेन्यू कौन है? यूएई है, क्योंकि हर साल ये अलपुजा केरला में ये रेस होती थी, लेकिन इस बार ये रेस कहाँ हो रही है? यूएई के द्वारा ये रेस कंडक्ट कराई जा रही है। ये जवाहरलाल नेहरू जी जब केरला विजिट किए थे तो उनके नाम पे इस रेस की शुरुआत 1952 में की गई थी। तो इसलिए आपको यूएई याद रखना है क्योंकि 90% से ज़्यादा लोग केरला ही आंसर करके आएंगे एग्जाम में, क्योंकि हमेशा से ये जो वोट रेस है वो केरला में ही होती आई है। ठीक, नेक्स्ट है विच इंस्टीट्यूट और ऑफिस अनाउंस द स्वच्छ सारथी फेलोशिप 2022। तो किस संस्थान या कार्यालय ने स्वच्छता सारथी फेलोशिप 2022 की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है office of the principal scientific advisers के द्वारा ये घोषणा की गई है। इसके अंतर्गत क्या किया जाएगा? यूथ को बोला जाएगा, इनफैक्ट सभी को बोला जाएगा कि जो भी वेस्ट मटेरियल होते हैं तो वेस्ट से आपको वेल्थ मैनेजमेंट आना चाहिए, मतलब वेस्ट प्रोडक्ट से आप कुछ यूजफुल चीजें बना सकें और जिसको आप सेल आउट करके पैसे भी कमा सकें। क्लियर हो रहा है? तो यहाँ पे बेसिकली वेस्ट मैनेजमेंट स्कीम ही आप इसको ऐसा समझ सकते हैं। तो स्वच्छता सारथी फेलोशिप जो है वो office of principal scientific adviser के द्वारा शुरू की गई है वेस्ट टू वेल्थ मिशन के अंतर्गत। ठीक, नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पे CPEC, very important, China Pakistan economic corridor. अभी देखिएगा बीजिंग ओलंपिक्स की जब ओपनिंग सेरेमनी थी तो उसमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी वहां पे गए थे और वहीं पे चाइना और पाकिस्तान के बीच में इस डील को साइन किया गया है। ईपीईसी मतलब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर।
जो कि कनेक्ट करता है जिनजियांग रीजन ऑफ चाइना को Gwadar port of which country. तो यहाँ पे ग्वादर पोर्ट कहाँ पर है? तो ग्वादर पोर्ट आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जिनजियांग रीजन चाइना का और ग्वादर पोर्ट जो कि पाकिस्तान में है, इन दोनों को आपस में कनेक्ट करने के लिए सीपीईसी मतलब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाया जाएगा, ठीक है ना, जिसका पहला फेज तो हो चुका है। अब नई डील हुई है सेकेंड फेज के लिए सिक्सटी बिलियन डॉलर की, ठीक, जो कि 3000 किलोमीटर लंबा एक लॉन्ग रूट है जो कि चाइना को पाकिस्तान से देखिए इस तरीके से कनेक्ट कर रहा है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं मेडागास्कर। तो मेडागास्कर में एक साइक्लोन आया हुआ है जिसका नाम है बेटसिराई। तो इनका नाम याद रखना बत्सिराई। बत्सिराई जो साइक्लोन है वो कहाँ पर आया हुआ है? तो मेडागास्कर में आया हुआ है। लगभग 165 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से इसमें हवाएं चल रही है और एक लाख से ज़्यादा, डेढ़ लाख से ज़्यादा लोगों को अभी तक डिस्प्लेस किया जा चुका है। आप यहाँ पे देखेंगे तो ये आपको मेडागास्कर दिखेगा, ठीक है, ये मेडागास्कर है जहां पर ये साइक्लोन आया हुआ है और ये साइक्लोन अब आगे बढ़ते हुए मोजाम्बिक चैनल को क्रॉस करते हुए मोजाम्बिक रीजन जो है वहां पर लैंडफॉल करेगा। तो ये आपको जो जगह दिख रही है ये आपको क्या दिखेगा, मोजाम्बिक, और यहाँ पे जो पानी भरा है इसको हम मोजाम्बिक चैनल कहते हैं और ये है मेडागास्कर। तो यहाँ पे जो साइक्लोन आया है उसका नाम है वत्सराई, ठीक है। लगभग अठासी लोग अभी तक मारे जा चुके हैं इसमें। तो आपको ये साइक्लोन का लोकेशन भर याद रखना है कि ये साइक्लोन कहाँ पर आया हुआ है। अगर हम बात करते हैं तो मैंने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था कि हमारी जो भारत रत्न सम्मानित हमारी जो सिंगर थी लता मंगेशकर जी, उनका निधन हो गया, उनकी डेथ हो गई है। 2001 में उनको भारत रत्न से सम्मान दिया गया था। अब लता मंगेशकर जी कहाँ से बिलोंग करती थी? इनकी जो बर्थ प्लेस है वो इंदौर है। और इंदौर कहाँ है? तो इंदौर है मध्य प्रदेश में। जैसे कि महाराष्ट्र की गवर्नमेंट ने पब्लिक हॉलीडे डिक्लेयर किया था उनकी डेथ पर, तो यहाँ पर मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट के द्वारा भी कुछ अनाउंसमेंट किए गए हैं, वो हम देख लेते हैं। तो मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट कहती है कि हर साल हम लता मंगेशकर अवार्ड दिए जाएंगे, पहली चीज़ उनकी बर्थ एनिवर्सरी पे। दूसरी बात यहाँ पे की गई कि लता जी जहाँ पे बॉर्न हुई हैं इंदौर में, वहाँ पर एक music academy, music university, museum और लता जी का एक स्टैचू भी वहाँ पर बनाया जाएगा। क्लियर? ये सारी चीज़ें यहाँ पे बोली गई हैं। और जहाँ पे उनका जन्म हुआ था जिस रोड में, तो उसे हम लता मंगेशकर मार्ग के नाम से जानेंगे इंदौर में। तो ये कुछ अनाउंसमेंट भी हुई हैं जो मध्य प्रदेश के गवर्नमेंट, उनके जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा की गई हैं। क्लियर? नेक्स्ट बात कर लेते हैं। देखिए लिखा हुआ है इंदौर में जो लता मंगेशकर जी के नाम पे संगीत अकादमी बनाई जाएगी, एक संग्रहालय बनाया जाएगा, मतलब म्यूजियम बनाया जाएगा, और उस म्यूजियम में अभी तक लता जी ने जो पच्चीस हज़ार गाने हैं उनका कलेक्शन यहाँ पर मिलेगा। उसके अलावा इनके बर्थडे पे हर साल लता मंगेशकर पुरस्कार भी दिया जाएगा। ये घोषणा किसने की है? सीएम के द्वारा की गई है। ठीक है, अब बात करते हैं रिवीजन क्वेश्चन के बारे में। तो काफ़ी सारे रिवीजन क्वेश्चन और एक्स्ट्रा फैक्ट्स के साथ यहाँ पर जोड़े गए हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, ये पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है नवदीप सिंह गिल ने। ये पुस्तक बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देखिएगा किसी ना किसी सेट में ये पुस्तक जरूर मिलेगी, क्योंकि नीरज चोपड़ा काफ़ी लंबे समय से न्यूज़ में बने हुए हैं। तो गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा किसने लिखी है?
नवदीप सिंह गिल। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं The graphic novel Atharv The Origin, which features M S Dhoni, is authored by. तो ये किसने लिखा है या ग्राफिक नॉवल किसने तैयार की है? रमेश तमिलमणि ने की है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है how much tax will be levied on the transfer of virtual asset. Virtual asset को ट्रांसफर या वर्चुअल वर्चुअल कमाई करने से या क्रिप्टो करेंसी पे इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। कितने परसेंट टैक्स की बात की गई गवर्नमेंट के द्वारा? थर्टी परसेंट। ऑप्शन बी <coughs> बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है which bank will introduce a digital rupee in India. तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने ये कहा है कि हम जल्दी ही डिजिटल रुपया लॉन्च करेंगे और ये लॉन्च कौन करेगा? आरबीआई करेगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं Which Indian athlete has been nominated for the Laureus World Breakthrough of the Year 2022 award? तो यहाँ पर नॉमिनेशन में गया है नीरज चोपड़ा का नाम, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, तो उनकी बुक भी इंपॉर्टेंट हो गई। नेक्स्ट बात कर लेते हैं Legendary Nightingale of India Lata Mangeshkar passed away at the age of 92 recently. इनको किस साल प्रेस्टिजियस भारत रत्न अवार्ड दिया गया था? तो 2001 में दिया गया था। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, यहाँ पर 26 जनवरी की जो परेड थी उसमें किस झांकी को बेस्ट झांकी का अवार्ड दिया गया है? 12 स्टेट और यूटी ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। सही आंसर हो जाएगा Uttar Pradesh. Option A is the right answer. Next बात करते हैं Which company has started India first project of mixing hydrogen into natural gas system at Indore, Madhya Pradesh? तो इंदौर मध्य प्रदेश में भारत का पहला हाइड्रोजन और नेचुरल गैस को मिक्स करने के लिए एक प्लांट बनाया जा रहा है और पाइपलाइन के जरिए ये गैसेस जो है वो इंदौर में जो एरिया है वहाँ पर ये सप्लाई की जाएंगी। तो गेल के द्वारा ये शुरू किया गया है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर हम गेल के बारे में बात करते हैं तो 1984 में इसको सेटअप किया गया था न्यू दिल्ली में और मनोज जैन अभी इसके सीएमडी हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं India defeated which team to win 2022 ICC under 19 world cup championship. तो ये भारत की पांचवी जीत है। भारत जो है वो fifth time under 19 world cup को जीत रही है और भारत ने इंग्लैंड को हराया है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बन रहा है Dewald Brevis has the player of the tournament award at the 2022 ICC under 19 World Cup Championship. He play for the which country? तो डिवाल्ड ब्रेव्स ब्रेवीज को जो है वो player of the tournament award दिया गया है। अभी किस कंट्री के प्लेयर हैं? तो ये है साउथ अफ्रीका के, जिनको player of the tournament award दिया गया है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छा, कल एक इन्फॉर्मेशन थी उसको करेक्ट करना है। पहली चीज़ तो यश धुल जो है वो इस टीम के कप्तान थे जिन्होंने पांचवा अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता है। इसके अलावा मोहम्मद कैफ, विराट कोहली, उन्मुक्त चंद और पृथ्वी शॉ भी अंडर 19 के कप्तान रह चुके हैं। इसके अलावा यहाँ पे राज अंगद बावा जो है वो प्लेयर ऑफ द मैच चुने गए हैं। तो प्लेयर ऑफ द मैच कौन है? राज बावा है, इनको याद रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं Hoshangabad city has been renamed as a Narmadapuram. Hoshangabad city किस स्टेट में है? तो ये आ जाएगा मध्य प्रदेश में। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ और नाम चेंज किए गए हैं जिनके बारे में एक बार हम देख लेते हैं। फिर गोड़ेबड़ा इंटरनेशनल जू, जिसका नाम बाला साहेब ठाकरे गोड़ेवाला इंटरनेशनल जूलॉजिकल पार्क रख दिया गया है। मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम का नाम ओलंपियन बलबीर सिंह के नाम पर रख दिया गया है। इंदौर के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम टंटिया भील के नाम पे रखा गया है। यूपी के झांसी रेलवे स्टेशन का नाम वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया है और गुजरात का केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया है। तो अभी रिसेंट में हुए आ, कुछ ये चेंजेस हैं जिनको भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है the unemployment rate in India in January 2022 fell sharply. तो अभी जो नई रिपोर्ट पब्लिश हुई है उसमें अनएम्प्लॉयमेंट रेट है जो कम हुआ है। तो 2000 जनवरी 2022 में भारत में एम्प्लॉयमेंट रेट कितना है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितना है? तो बेरोजगारी दर है 6.56%। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं इंडिगो के नए मैनेजिंग डायरेक्टर या इंडिगो के पहले मैनेजिंग डायरेक्टर कौन अपॉइंट हुए हैं, क्योंकि इसके पहले इंडिगो में मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं हुआ करते थे, ये पहली बार अपॉइंटमेंट हुआ है इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो आंसर हो जाएगा राहुल भाटिया, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट बात करेंगे controller general of account CGA हाल ही में किसे अपॉइंट किया गया है जिन्होंने दीपक दास की जगह ली है? तो सही आंसर हो जाएगा सोनाली सिंह, जो कि 26 नंबर की सीजीए बन गई हैं। Option C is the right answer. Next बात करेंगे यहाँ पर यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के नए चेयरपर्सन कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं M Jagdish Kumar. Option number B is the right answer. This is the question of the day. यहाँ पे जो अंडर 19 आईसीसी वर्ल्ड कप हुआ था ये किस कंट्री में आयोजित किया गया था? तो ऑप्शंस आपकी स्क्रीन में, आपको बताना है किस कंट्री में इसका आयोजन किया गया था। So thank you so much, हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Take care.